इधर छत्तीसगढ़ में भी गणतंत्र दिवस समारोह हर्षोल्लासपूर्वक मनाया जा रहा है। इस अवसर पर आज राजधानी रायपुर के पुलिस परेड ग्राउंड में आयोजित मुख्य समारोह में राज्यपाल अनुसुईया उइके ने ध्वजारोहण किया। इस अवसर पर संयुक्त परेड में गार्ड ऑफ ऑनर दिया। राज्यपाल ने इस अवसर पर प्रदेश की जनता के नाम संदेश दिया। इस मौके पर उत्कृष्ट कार्य करने वाले अधिकारियों और कर्मचारियों को राज्यपाल की उपस्थिति में सम्मानित भी किया गया। इससे पहले राज्यपाल ने आज सुबह राजभवन में ध्वजारोहण किया। उन्होंने परेड का निरीक्षण किया और सलामी ली। उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। राज्यपाल ने इस अवसर पर राजभवन के सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएँ दी।
हर्ष, उल्लास और स्वतंत्रता के प्रतीक ये गुब्बारे उड़ चुके हैं स्वतंत्र आकाश में, मानो ये संदेश देते हुए कि हम आजाद हैं।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर बस्तर जिला मुख्यालय जगदलपुर के लालबाग मैदान में आयोजित मुख्य समारोह में ध्वजारोहण कर राष्ट्रीय ध्वज को सलामी दी। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएँ दी।
जैसे ये कह रहे हैं, लो शांति के दूत चले, हो प्रसन्न अभिभूत चले, क्यों बैर क्यों किस लिए गिले, आज मिलो तुम सभी गले।
मुख्यमंत्री ने इस मौके पर प्रदेश के निरंतर विकास के लिए राज्य सरकार द्वारा किए जा रहे कार्यों, नीतियों, योजनाओं और उपलब्धियों पर केंद्रित जनता के नाम संदेश का वाचन किया। समारोह में मुख्यमंत्री ने श्रमिक परिवारों की बेटियों की शिक्षा, रोजगार और विवाह में सहायता के लिए मुख्यमंत्री नोनी सशक्तिकरण सहायता योजना की घोषणा की।
में दस नए कृषि महाविद्यालय, कृषि विज्ञान केंद्र तथा महात्मा गांधी उद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है। हमने सरकारी विभागों तथा अर्ध सरकारी संस्थाओं में सीधी भर्ती तथा अन्य माध्यमों से बहुत पैमाने पर नौकरी के दरवाजे खोले हैं।
उन्होंने कहा कि श्रम कल्याण के प्रयासों को आगे बढ़ाने जिला मुख्यालय और विकास खंड स्तर पर मुख्यमंत्री श्रमिक संसाधन केंद्र स्थापित होंगे। श्री बघेल ने खरीफ वर्ष 2022-23 से दलहन फसलों की भी खरीदी समर्थन मूल्य पर करने की घोषणा की है। उन्होंने बताया कि सरकार ने आगामी पाँच वर्षों में 15 लाख नए रोजगार के अवसर सृजन करने का लक्ष्य रखा है।